Hello everyone, welcome to IQTab. Now in this particular video, we are going to talk about another potential topic that might come in UPSC 2024 prelims examination. So UPSC 2024 के prelims examination के अंदर जितने भी important high yielding topics हैं उनको हम इस particular series के अंदर discuss कर रहे हैं। एक और potential topic के बारे में आज के वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं। नाउ ये एक recent news है that is about karpoori thakur. Now karpoori thakur कौन थे, ये क्यों न्यूज़ में है और एग्जैक्टली किस तरीके के क्वेश्चंस हमारे यहाँ पर UPSC Prelims examination के अंदर आ सकते हैं, उनको हम इस वीडियो के अंदर यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले समझते हैं that karpoori thakur is a personality in news, और पर्सनैलिटी इन न्यूज़ अक्सर यूपीएससी के अंदर ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सो, सबसे पहले चीज़ तो हमें ये पता होना चाहिए कि why is he important. So karpoori thakur जी हैं, दो बार बिहार के सीएम रहे थे। बिहार जो एक स्टेट है भारत का, उसके चीफ मिनिस्टर रहे हैं ट्वाइस, ठीक है। दैट इज़ वाई ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है। नाउ रिसेंट कॉन्टेक्स्ट क्या है? रिसेंट कॉन्टेक्स्ट ये है कि उनको रिसेंटली भारत रत्न अवार्ड दिया गया है पॉस्थुमसली। पॉस्थुमसली का मतलब होता है मरणोपरांत, मतलब किसी पर्सन के डेथ के बाद अगर उनको भारत रत्न का अवार्ड या फिर कोई भी एक पर्टिकुलर अवार्ड दिया जाए, उसे कहते हैं कि वो अवार्ड उन्हें पॉस्थुमसली दिया हुआ है। सो आपको बस ध्यान रखना है, karpoori thakur जो कि टू टाइम बिहार के चीफ मिनिस्टर रहे हैं, उनको रिसेंटली भारत रत्न का अवार्ड दिया गया है पॉस्थुमसली, ठीक है। नाउ karpoori thakur जो है उन्होंने फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर भी पार्टिसिपेट किया था और उसके कारण उनको जेल भी हुई थी। सो एग्जैक्टली किस मूवमेंट के अंदर हुआ था इस चीज़ के बारे में हमें मालूम होने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज बहुत प्रोमिनेंट पर्सनैलिटी नहीं थे वो फ्रीडम स्ट्रगल के टाइम में, बट हाँ वो जेल गए हैं हमारे फ्रीडम स्ट्रगल के टाइम में, ठीक है, हमें ये मालूम होना चाहिए। इसके अलावा जब इंडिपेंडेंट इंडिया आया उस समय जब हमारे इलेक्शन स्टार्ट होते हैं 1951-52 में, जब हमारे इलेक्शन स्टार्ट हुए सेंटर और स्टेट लेवल पे, तो उनको सबसे पहली बार एमएलए की तरह चूज़ किया गया 1952 में बिहार स्टेट से, ठीक है। और 1952 से लेकर के 1988 तक, 1988 में इनकी जो डेथ हुई थी, ठीक है। सो 1952 से लेकर के 1988 तक ये लगातार बिहार के अंदर एक एमएलए रहे थे, बस कुछ टाइम तक नहीं रहे थे जब 1977 में उनको एज अ एमपी चूज़ किया गया था, यानी कि member of parliament. Member of parliament जब उनको चूज़ किया गया था उस समय वो एमएलए नहीं थे। बाकी 1952 से लेकर के 1988 तक वो लगातार एमएलए के पोस्ट पर थे। नाउ बिहार के चीफ मिनिस्टर कब बनते हैं? He became the chief minister in 1970, लेकिन वो अपनी गवर्नमेंट को बहुत लंबा नहीं चला पाए और उनकी गवर्नमेंट जो है सिर्फ और सिर्फ छः महीने के अंदर गिर जाती है। इसका रीज़न क्या था? इसका रीज़न हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे, बट आपको पता होना चाहिए कि जो उनका फर्स्ट टर्म था एज चीफ मिनिस्टर, जो कि 1970 में आया था, वो सिर्फ छः महीने में ख़त्म हो गया था।
उसके बाद जून 1977 में उनको फिर से बिहार के चीफ मिनिस्टर की तरह चूज़ किया गया, लेकिन इस बार फिर से वो दो साल के अंदर ही अपनी पावर को लूज़ कर बैठे। सो आपको ये ध्यान रखना है कि कर्पूरी सिंह जो है, जो karpoori thakur है, वो ऑल दो बिहार के चीफ मिनिस्टर दो बार रहे हैं, लेकिन दोनों ही टाइम्स उन्होंने अपनी जो टर्म है पाँच साल का उसको कंप्लीट नहीं किया है। ठीक है, सो ये क्वेश्चन यूपीएससी यहाँ पर पूछ सकता है कि क्या उन्होंने अपने टर्म को कंप्लीट किया है। The answer will be no. Now Karpoori Thakur जो है वो बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध थे, बहुत ज़्यादा फेमस थे because of his clean image. Now ये कभी भी करप्शन या फिर ऐसी किसी भी चीज़ के कारण कभी भी गलत न्यूज़ में नहीं रहे हैं, वो हमेशा क्लीन इमेज के कारण न्यूज़ में रहते हैं। नाउ इनके बारे में एक बहुत फेमस स्टोरी है कि एक बार इनको आ, किसी एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस के लिए किसी दूसरी कंट्री में जाना था, बट इनके पास पहनने को कोट तक नहीं था। तो उन्होंने अपने एक फ्रेंड से कोट उधार मांगा था, लेकिन जो इनके फ्रेंड सर्कल थे वो भी बहुत ज़्यादा अमीर लोग नहीं थे, वो भी बहुत ज़्यादा रिच लोग नहीं थे। तो जिस फ्रेंड से उन्होंने कोट मांगा था वो पर्टिकुलर पर्सन भी काफ़ी गरीब था, तो उन्होंने जो कोट उनको लेंड किया था, मतलब उनको जो उधार दिया था, वो कोट भी काफ़ी ज़्यादा फटा हुआ था। It was a torn coat. तो वो वही फटा हुआ कोट पहन करके इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में जाते हैं। वहाँ जब वो गए तो वहाँ पर एक दूसरे कंट्री के मिनिस्टर ने उनको देखा और ये देखा कि इंडिया के आए हुए पार्टिसिपेंट के पास जो कोट है वो टॉर्न है, मतलब कि फटा हुआ है। तो उस पर्टिकुलर पर्सन ने एक्चुअली karpoori thakur को एक न्यू कोट खरीद कर दिया था। Now this is not something to be ashamed of, this is something that we should be proud of. यहाँ पर karpoori thakur जो है बहुत ज़्यादा फेमस है because of his clean image. माना जाता है कि उन्होंने कभी भी गवर्नमेंट फंड को अपने पर्सनल यूज़ के लिए इस्तेमाल नहीं किया, उन्होंने कभी भी सरकारी चीज़ों को कभी भी अपने पर्सनल चीज़ों के लिए इस्तेमाल नहीं किया। एंड माइंड यू, उस पर्टिकुलर टाइम में नाइनटीन सेवेंटीज़ के टाइम में जो चीफ मिनिस्टर्स होते थे उनकी सैलरी बहुत ज़्यादा नहीं होती थी, ठीक है। और जो भी सैलरीज होती थी, माना जाता है karpoori thakur हमेशा उसका नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा जो सैलरी है उसको चैरिटी में दान कर दिया करते थे, बिकॉज ऑफ विच उनके खुद के पास बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं हुआ करती थी, ठीक है। नाउ जून नाइनटीन सेवेंटी में जब वो बिहार के चीफ मिनिस्टर बनते हैं फॉर द फर्स्ट टाइम, जो उनका फर्स्ट टर्म था जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पर नाइनटीन सेवेंटी में। नाउ जैसा मैंने आपको पहले बताया था कि छः महीने के अंदर इनकी सरकार गिर जाती है। एग्जैक्टली रीज़न क्या था उसको हम समझते हैं। देखिए, जून नाइनटीन सेवेंटी में जब karpoori thakur bihar के चीफ मिनिस्टर बनते हैं तो उन्होंने एक कमीशन बिठाई, मुंगेरी लाल कमीशन। आपको ध्यान रखना है मुंगेरी लाल कमीशन किस चीज़ से रिलेटेड है। सो ये रिलेटेड है स्टेट लेवल पे, यानी कि बिहार स्टेट लेवल पे बैकवर्ड क्लासेस के प्रॉपर इंक्लूजन और एक्सक्लूजन के बारे में, मतलब कौन-कौन से एक पर्टिकुलर कास्ट हैं जिनको इंक्लूड किया गया है एंड कौन-कौन से ऐसे कास्ट हैं जो कि इंक्लूड नहीं किए गए हैं बट उनको इंक्लूड किया जाना चाहिए था। अलग-अलग रिजर्वेशन पॉलिसीज़ में, जैसे S Cs, S Ts, OBCs, right, इन सब चीज़ों में उनको इंक्लूड किया जाना चाहिए था। इस पर्टिकुलर चीज़ को चेक करने के लिए karpoori thakur जी ने मुंगेरी लाल कमीशन को बिठाया था। नाउ मुंगेरी लाल कमीशन ने जो फाइनल रिपोर्ट दिया उसके अनुसार बिहार के अंदर टोटल 128 बैकवर्ड कम्युनिटीज़ थी, जिसमें से 94 कम्युनिटीज़ ऐसी थी जो कि मोस्ट बैकवर्ड थी, मतलब कि जो कि बैकवर्ड में भी बैकवर्ड थी, राइट, उनके पास बिल्कुल भी रिसोर्सेस नहीं प्रेजेंट थे। तो यहाँ पर 1970 के अंदर ही एक karpoori thakur फार्मूला आता है। नाउ karpoori thakur फार्मूला में ये पाया गया कि जो उस टाइम के बिहार के चीफ मिनिस्टर थे, यानी कि karpoori thakur जी खुद जो थे, उन्होंने 26% रिजर्वेशन का ऐलान किया, 26% रिजर्वेशन दिया। और 26% रिजर्वेशन देखिए किस तरीके से दिया। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, Karpoori Thakur was the first person in India जिन्होंने लेयर्ड रिजर्वेशन सिस्टम स्टार्ट किया था। मतलब एक सिंगल रिजर्वेशन सिस्टम को ही एक पर्टिकुलर लेयरिंग की तरह उन्होंने देना स्टार्ट कर दिया था। एक रिजर्वेशन पॉलिसी को उन्होंने लेयर्स में डिवाइड कर दिया था। सो, अगर कोई पूछता है आपसे कि लेयर्ड रिजर्वेशन सिस्टम का जन्मदाता कौन है या फिर who is the father of layered reservation system, the answer will be Karpoori Thakur. समझते, karpoori thakur जो फॉर्मूला आया था उसके अनुसार टोटल 26% रिजर्वेशन दिया जाना था। नाउ ये रिजर्वेशन को किस तरीके से लेयर किया गया, किस तरीके से डिवाइड किया गया कि इस 26% में से 12% रिजर्वेशन जो है वो डायरेक्टली ओबीसीज को दिया जाएगा, मतलब कि अदर बैकवर्ड क्लासेस को दिया जाएगा। नाउ 12% हो गया। अब देखिए जो बाकी बाकी जो 14% बचता है उसको किस तरीके से डिवाइड किया गया। उन्होंने बोला कि ओबीसीज के अंदर भी कुछ ऐसी कम्युनिटीज़ हैं जो कि इकोनॉमिकली बैकवर्ड है। मतलब कि देखिए, एक तो उन्होंने ओबीसीज को 12% रिजर्वेशन दे दिया, लेकिन ओबीसीज के अंदर भी जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, मतलब एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के अंदर भी अगर कोई और ज़्यादा गरीब है, जो कि मुंगेरी लाल कमीशन ने यहाँ पर बोला भी था कि कुछ कम्युनिटीज़ मोस्ट बैकवर्ड आती हैं, तो इन मोस्ट बैकवर्ड कम्युनिटीज़ को उन्होंने 8% रिजर्वेशन अलग से प्रोवाइड किया। ठीक है, सो आई होप आप समझ पा रहे हैं। karpoori thakur जी ने टोटल 26% रिजर्वेशन प्रोवाइड किया ओबीसीज को। ओबीसीज को रिजर्वेशन को अब यहाँ पर लेयरिंग कर दी, मतलब डिवाइड कर दिया, जिसमें से 12% रिजर्वेशन ओवरऑल ओबीसीज के लिए था, 8% रिजर्वेशन मोस्ट बैकवर्ड के लिए था, मतलब कि जो ओबीसी कम्युनिटीज के अंदर भी इकोनॉमिकली बैकवर्ड थे उनके लिए था। इसके अलावा 3% रिजर्वेशन वुमेन ओबीसीज के लिए था। एंड अब सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह आता है, उन्होंने अपर कास्ट, जितनी भी अपर कास्ट की कम्युनिटीज थी उसके अंदर पुअर्स को ढूंढा। नाउ जितने भी पुअर लोग यानी कि इकोनॉमिकली बैकवर्ड लोग जो थे, जो कि अपर कास्ट के थे, उनको भी रिजर्वेशन प्रोवाइड किया 3%। इसको और थोड़ा सिंपल वर्ड्स में समझते हैं कि exactly poors from upper caste का मतलब क्या है। नाउ आज से 5 साल पीछे जाइए, सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक न्यू रिजर्वेशन पॉलिसी लेकर आया, E W S। E W S का फुल फॉर्म होता है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, मतलब कि ऐसे लोग जो कि अपर कास्ट से बिलोंग करते हैं लेकिन जो इकोनॉमिकली वीकर हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस हैं, मतलब कि अपर कास्ट के होने के बावजूद अगर कोई पुअर है तो उनको अलग से रिजर्वेशन दिया गया, राइट। यही मतलब है ई डब्ल्यू एस कम्युनिटीज का।
ये चीज़ karpoori thakur जी ने 1970 में लेकर आए थे, जिस टाइम बाकी लोगों को इसके बारे में आइडिया भी नहीं था। उस टाइम उन्होंने अपर कास्ट के अंदर पुअर्स यानी कि सिंपल वर्ड्स में ई डब्ल्यू एस कम्युनिटीज़ को 3% रिजर्वेशन प्रोवाइड किया था बिहार में। And that is why this particular चीज़, ये जो चीज़ थी, इसी के कारण एक्चुअली जो हाई कास्ट के लोग थे, जो अपर कास्ट के लोग थे, वो इनके अगेंस्ट हो गए थे और उन्होंने अपना सपोर्ट उनकी गवर्नमेंट से छीन लिया था, बिकॉज ऑफ विच 6 महीने के अंदर इनकी गवर्नमेंट यहाँ पर गिर जाती है। So I hope I have made myself clear कि क्यों और किस तरीके से एग्जैक्टली karpoori thakur फॉर्मूला यहाँ पर काम करता है, karpoori thakur फॉर्मूला किस तरीके से एक बहुत दूरदर्शी, अ, सोच के बारे में शो करता है, एग्जैक्टली किस तरीके से उनके, अ, फार साइटेडनेस के बारे में बताता है और किस तरीके से जो लेयर्ड रिजर्वेशन सिस्टम था उसका स्टार्टिंग जो था वो karpoori thakur जी ने यहाँ पर किया था। सो आई होप आप यहाँ पर समझ गए होंगे कि who has been conferred the Bharat Ratna award यहाँ पर recently. It was 2 time Bihar chief minister, but दोनों ही टाइम वो अपने, अ, कार्यकाल को कंप्लीट नहीं कर पाए थे। और उनका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि उन्होंने karpoori thakur फॉर्मूला लेकर आया था जिसके अंदर 26% रिजर्वेशन ओबीसीज को दिया था, जिसमें से 12% ओवरऑल ओबीसीज, 8%, अ, most backward communities among OBCs, 3% womens और 3% जो है ईडब्ल्यूएस कम्युनिटीज़ को वहाँ पे प्रोवाइड किया गया था। और ये लेयर्ड रिजर्वेशन सिस्टम को पहली बार लाने वाले पहले पर्सन थे karpoori thakur ji. So I hope I have made myself clear कि एग्जैक्टली ये पर्टिकुलर टॉपिक क्यों इंपॉर्टेंट है और किस तरीके से यहाँ पर यूपीएससी एग्जामिनेशन के अंदर पूछा जा सकता है। I hope you like this video. If you did, please do like, share and subscribe, and thank you so much for listening.